हलो बोच्चो मैं समीर सर आप सभी लोगों का स्वागत करता हूँ पार्ट नंबर 6, चेप्टा नंबर 7, स्टांडर 12, पी ब्लोक एलेमेंट्स प्रेजन लेक्चर में हम लोग डाय नाइट्रोजन आनवर्ड पढ़ेंगे तो देखो बोचो प्रिपरेशन में पहला दिया हुआ है कि डाय नाइट्रोजन जो है उसकी प्रिपरेशन के अंदर हम एर के लिक्विफेक्शन को यूज करते हैं देखो एर का लिक्विफेक्शन मतलब क्या होता है तो एर को ठंडी करते जाओ खरते जाओ करते जाओ जाओ जिरो केलविन के उपर सब के सब एर जो है वो लिक्विफेक्विट हो जाती है फिर उसका टेमपरेशर थोड़ा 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 करके बढ़ाओ जब टेमपरेशर 77.2 कलविन आएगा तब उसके अंदर से डाइ नाइटोजन गैस जो है वो बोईल होना जो है वो चालू हो जाती है लिक्विट में से वेपर के फर्म में नाइटोजन गैस जो हो बोईल होना चालू हो जाती है और उसकी vapors को आप separate करके बाकी के mixture में से nitrogen को अलग कर सकते हो अगर ये temperature बढ़ा के 90 Kelvin करोगे मतलब 77.2 पर थोड़ी दे रहने देने का सब nitrogen निकल जाएगा फिर temperature बढ़ा के जब 90 Kelvin लेके जाओगे तो उसमें से oxygen gas अलग हो जाएगी तो ये हैर के liquefaction से एक method होई di nitrogen gas को prepare करने के लिए अगर लग में छोटी सी quantity में di nitrogen prepare करना है तो कैसे करोगे ammonium chloride में sodium nitrited करो तो CDC बात है कि इतर का Na और इतर का Cl क्या बना देगा सबसे पहले तो NaCl maximum इसमें से कितने water निकाल सकते हो simple reaction है NH4Cl plus NaNO2 maximum कितने पानी निकाल सकते हो तो 4 hydrogen है तो simple सी बात है कि 2 पानी निकाल सकते है clear है क्या चला गया चार hydrogen चले गए 2 oxygen चले गए अब क्या बचा तो Na और Cl पहले तो combine हो जाएगा फिर जो बचा उसको जोड़ दो क्या बचा एक और एक दो nitrogen बचे मतलब वो nitrogen gas है small amount of nitric oxide और HNO3 भी इस reaction के अंदर बनते हैं जिसको हम लोग potassium, diachromate और sulfuric acid के mixture में से पास करके निकाल सकते हैं मतलब क्या हुआ यहाँ पर आपका जो nitrogen बना है उसके अंदर small amount of NO यहाँ पर आपका जो nitrogen बना है मरबर उसके अंदर small amount of NO और small amount of HNO3 भी होता है इसको आपको कहां से पास करोगे तो aqueous solution of K2Cr2O7 plus H2SO4 में से इसको पास करोगे तो K2Cr2O7 और H2SO4 में से इसको पास करोगे तो क्या होगा nitric oxide और HNO3 EC के ही अंदर adsorb हो जाएगा और dinitrogen gas non-reactive होने के वाज़े से वो बाहर निकल जाएगा ठीक है अब समद में आ रहा है ना nitrogen oxide जो है वो यहाँ पर और HNO3 जो है वो solution के अंदर react कर जाएगा dinitrogen non-reactive होने के वाज़े से solution से बाहर निकल जाएगा जो दूसरी method है laboratory scale पर preparation की वो है ammonium dichromate का decomposition देखो यह reaction भी बहुत simple है ammonium dichromate लिख दो पहले तो NH4 twice CR207 maximum कितने पानी निकल सकते हो तो 4 to the 8 hydrogen है ना 8 hydrogen है तो 4 H2 निकल जाएगे पहले तो clear है उसके बाद हमको हमारी जो product है वो निकल लो that is N2 तो N2 निकल गया चार H2 निकल गया फिर बच्चा क्या CR203 बच्चा ना टोटल साथ oxygen थे उसमें से 4 चले गए तो 3 oxygen CR203 बना देंगे तो इस तरीके से thermal decomposition of ammonium dichromate से आप dynitrogen को prepare कर सकते हो यहाँ पर आप देखते हो कि सभी reactions के अंदर side product के form में कुछ न कुछ मिल रहा है अगर आपको बहुत pure quality का dynitrogen बनाना हो तो आप barium azide की reaction करो देखो बच्चो यह azide molecule है N3 जो होता है न उसको आप लोग क्या बोलता है azide बड़ा बनना अच्छा यहाँ पर a3 azide की barium के साथ reaction करा होगे barium की valency 2 है तो azide के दो बार आएंगे क्योंकि azide के overall molecule का जो charge है वो minus 1 होता है अगर और भी clear way में समझना हो तो इसका जो structure है वो कुछ ऐसा होता है N triple bond N यहाँ पर nitrogen जो है वो covalent coordinate covalent bond बनाता है यहाँ पर minus 1 charge आता है जिसको अगर मैं उपर लिखना जाओं तो इस तरीके से overall minus 1 charge जाएगा तो यह जो है उसको मैं ऐसे भी लिख सकता हूँ न N3 minus 1 N3 minus 1 ठीक है अब इस N3 minus 1 की reaction मैं barium के साथ कराऊंगा तो barium के साथ 2 azide molecules combine होंगे इसको जब मैं heat करूंगा तो क्या होगा barium अलग हो जाएगा unstable nitrogen gas अलग हो जाएगा equation को balance करना होते हैं पितरी लगाने का इसमें barium जो है वो solid form में होगा di nitrogen pure gas form में होगा जिसको आसानी से आप separate कर सकते हो तो बहुत pure MCQ के अंदर पूछ सकते हैं आप लोगों को कि बहुत प्यार di nitrogen जो है वो इसमें से कौनसी method से मिलेगा तो इस equation को आप लोग लिख लोगे अच्छा अब properties की बात करते हैं देखो बहुत simple है di nitrogen जो है वो colorless, orderless, testless gas है इसकी कोई color order या taste नहीं होता है ये non-toxic gas है nitrogen के दो भाई हैं पहला है nitrogen 14 और दूसरा है nitrogen 15 ये दोनों twins है एक का बर्थ जो है वो 14 बजे मतलब 2 बजे हुआ था और दूसरे का बर्थ 15 बजे मतलब की 3 बजे हुआ था clear है? मतलब ये दो isotopes है इसकी water के अंदर solubility बहुत कम है 23.2 cm3 at 273 Kelvin and 1 bar pressure ब्रबर? सिर्फ और सिर्फ इतनी solubility होती है room temperature पे और pressure पे 23.2 cm3 9 nitrogen जो है वो room temperature पे inert होता है क्यों? क्योंकि nitrogen nitrogen की bond atalpy अभी पड़ी 900 kJ per mole से भी ज्यादा होती है इसलिए 9 nitrogen जो molecule है वो room temperature पे inert होता है लेकिन temperature बढाते जाओगे तो इसके जो burn तोटते हैं और फिर यह react करना चालू करता है जब react करना चालू करता है तब metal के साथ और non metal दोगों के साथ reaction करता है जैसे अगर यह lithium के साथ reaction कर जाए तो आप लोगों को परता है कि लिथियम की valency जो है वो 1 होती है nitrogen की 3 होती है तो इनका जो nitrate बनेगा वो Li3N होगा बहुत इक्वेशन को balance करना हो तो इधर आपको 2 लगाना पड़ेगा और इधर आपको 6 लगाना पड़ेगा जब magnesium के साथ combine होता है तो magnesium का nitrate बनाता है इसी method से अगर आप इसकी valency को set करो तो magnesium की 2 है nitrogen की 3 है cross multiplication करोगे mg3N2 होगा equation को balance करने के लिए यहाँ पर आपको 3 magnesium लगाना पड़ेगा तो di nitrogen जो है वो home temperature पर unstable है लेकिन high temperature पर metal के साथ react करके nitrate बनाता है यह nitrate जो है वो predominantly ionic होते है ज्यान रखना बच्चो यह predominantly मतलब ज्यादा तर क्या होते है ionic होते है चलिए अभी इसके बाद di nitrogen के अंदर इतना ही है ammonia का जो preparation है वो आप लोगों का skip है उसके आगे के topics को cover करें इसके पहले di nitrogen के uses को discuss कर लेते है ब्रवर di nitrogen के uses क्या है तो di nitrogen के uses की अगर हम बात करें तो सबसे ज़्यादा di nitrogen जो है वो ammonia के manufacturing में होता है उसके बाद nitrogen containing chemicals को prepare करने में भी useful है यह जहाँ पर inert atmosphere चाहिए होता है न वहाँ पर काम में आता है जैसे iron और steel industry में अगर इसको air लग चाए तो corrosion की process start हो दाती है इसलिए हम क्या करते हैं इनको prepare करने के लिए di nitrogen का atmosphere रखते हैं आप लोगोंने वो बालाजी वेफर खाई होगी न बालाजी वेफर के अंदर बहुत हवा भरी हुई आती है actually वो हवा नहीं है but nitrogen है जो आपके inner atmosphere को produce करने के लिए use होती है यहाँ पर दूसरा यूज की अगर हम बात करें तो liquid di nitrogen जो है वो as a refrigerant काम में आता है यह बहुत low temperature produce कर सकता है इसलिए biological materials को prepare करने के लिए काम में आता है cryosurgery के अंदर काम में आता है cryosurgery मतलब ऐसी surgeries जो बहुत low temperature पर perform करी जाती है low temperature पर surgery perform करने से फाइदा यह होता है कि आपकी जो microorganisms हैं उनकी growth बहुत कम या लगबग zero के close हो जाती है बरबर तो इन सभी processes के अंदर di nitrogen useful है present lecture यहाँ तक रखते हैं बाकी का next time देखेंगे thank you very much